स्टे होम स्टे सेफ, घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए, पर मेरे टॉपिक कभी मत छोड़िए। मैं आज पार्ट थ्री लेकर चलने जा रहा हूँ और उसका नाम है me and the close beat. जो आप लोग चल रहे हैं, आप किताब जरूर रखिए सामने, नहीं हो तो मुझे बोलिए, मैं यहाँ से आपको व्हाट्सअप कर दूंगा। चलिए once again we are going to exceed the chapter, the name of that chapter me and the close beat. What is the benefit of me and the close beat? आप लोग सीखेंगे कि आखिर उसका बेनिफिट क्या है। हम लोग दो पार्ट निकाल चुके थे, वन टू, और तीसरा पार्ट में शायद अंत करने वाला हूं। शायद आप लोग कल बताए थे कि जिम नाम का लड़का बोलता है, जो लेखक के द्वारा नैरेट, लेखक का कहानी को नैरेट जो किया जा रहा है जिम नाम के व्यक्ति के द्वारा, लड़का के द्वारा, उन्होंने कल समझाया था जॉनसन्स को, जॉनसन्स को समझाया, समझाया था कि हम लोग को स्कूल में पढ़ना था ट्रीज के बारे में आ, और ecology के बारे में बहुत सारा, और यही जो है निश्चिंत होकर यह हवा को और चीज़ों को साफ करता है, यहीं तक गए थे। तो चलिए जॉनसन अब कुछ कहने जा रहा है। जॉनसन क्या कहता है सुनिए, बहुत ही मज़ेदार पॉइंट है क्योंकि लास्ट स्टेज में हम लोग चल रहे हैं। जॉनसन कहता है see that tree over there, he says pointing to where there is not any tree. कहते हैं see there, see that trees over there, कहता है देखो, पॉइंट कर मने कर, पॉइंटिंग मतलब उंगली दिखाते हुए कि देखो वहां पे, वहां पर के पेड़ को देखो। वह कहता है वहां पर के पेड़ को देखो, pointing to where they where there isn't any tree, उस जगह उंगली दिखाता है जहां कोई ट्री नहीं रहता है, वहां पे दिखाकर बोलता है देखो वहां पर के ट्री पेड़ को देखो। I don't see any tree, I tell him. Jim कहता है कि मुझे कोई पेड़ वहां नहीं दिखता है, कोई पेड़ नहीं है वहां। मैं उसे कहता हूं जॉनसन को, ऑफ कोर्स not, हाँ बिल्कुल नहीं है। He says, Johnson कहता है कि बिल्कुल नहीं है वहां कोई tree. I no grass either, और वहां तो घास भी नहीं है। Because, क्योंकि you made a path they are taking a shortcut from Mrs Greeny's, क्योंकि तुमने मिसेस ग्रीनी और अपने घर के बीच एक शॉर्टकट रास्ता बना दिया था और तुम्हारे रास्ते से वहां पेड़ गायब हो गए, खत्म हो गए, मल मर गए। There was a little tree just starting to get bigger there until you killed it by trying to jump over it every day. कहते हैं जॉनसन कहते हैं there was a little tree, एक छोटा सा पौधा था, just starting to get bigger, वह बस बड़ा होने की कोशिश ही कर रहा था, देयर वहां पे, अनटिल you killed it, और उसके पहले ही तुमने उसे मार दिया, by trying to jump over, उस पर चल चल कर, जंप ओवर हम कूद कूद में जाते हैं तो हम टहल के जाते हैं तो देखते हैं एक पैर के बाद दूसरा पैर उठता है, यानी जंप ओवर उस पर चढ़ चढ़ कर एवरी डे प्रत्येक दिन तुमने मिसेज ग्रीनी के घर शॉर्टकट रास्ता जो चुना था ना, वो चल चल कर तुमने उस पौधे को मार दिया। रिमेंबर, याद करो, याद है ना।
जिम बोलता है ओह आई से, नहीं जिम को बोलता है ओह आई से। जिम का मतलब यहाँ लेखक एक नैरेटर के रूप में चयन किए हैं। नैरेटर, उम, जो कहानी को बोल रहा है और जिम नाम का व्यक्ति सामने इस कहा-, कथाकार में है, यानी लेखक को भी बोल सकते हैं, लेखक भी कह सकते हैं। एंड और वह बोलता है ओह, खेद प्रकट करता है। तो उसी दौरान जॉनसन बोलता है and talking about not driving when you can walk, और आप बात कर रहे हो कि गाड़ी मत चलाओ जब आप टहल सकते हो। And you drive your motor bike round and round your backyard all summer, और तुम खुद मुझे गाड़ी चलाना नहीं बोलते हो, जो तुम खुद पूरे समर ऋतु में यानी पूरे गर्मी ग्रीष्म ऋतु के दौरान अपने घर के पीछे वाले जो एरिया है उसमें रोज राउंड राउंड गाड़ी चलाते रहते हो, मोटर बाइक चलाते रहते हो, और मुझे कहते हो गाड़ी नहीं चलाओ। And your snow mobile all winter, और तुम्हारा स्नो मोबाइल माने बर्फ पर चलने वाली गाड़ी पूरे विंटर चलते हैं, पूरे सर्दी ऋतु में आप चलाते हो। Isn't that was wasting power, क्या उससे पावर नहीं जाती है, क्या उससे पावर खपत, खपत नहीं, खपत नहीं होती है। मेकिंग नॉइज पोल्यूशन, और क्या उससे मेकिंग नॉइज पोल्यूशन टू, क्या उससे ध्वनि प्रदूषण नहीं होती है। और तुम मुझे ecology के बारे में सीख दे रहे हो। जॉनसन बोल रहा है जिम से ही, किससे? जिम से ही। जिम बोलता है, जिसको कथाकार के रूप में लेखक यहाँ लाए हैं। But it's a fun I say, लेखक कहते हैं जिम के माध्यम से, लेखक कहते हैं कि यह तो मनोरंजन की चीज है, मनोरंजन के लिए प्रयोग करते हैं। वेल, जॉनसन बोलता है बहुत अच्छा। I enjoy taking the car to the post office, he से। जॉनसन बोलता है कि हम भी तो पोस्ट ऑफिस इंजॉय के लिए ही कार ले आते हैं, आनंद उठाने के लिए ही, हम ही तो ड्राइव करते हैं उसी लिए। But now you have made me too late, लेकिन तुमने तो मुझे बहुत देर कर दिया, बहस करवा कर, बहस कर करके तुमने मुझे लेट कर दिया और पोस्ट ऑफिस तो बंद हो गई होगी। And he goes into, and he goes in the house looking very mad, और वो अपने घर जाता है लेकिन वो दिखता है बहुत पागल जैसा, सनकी दिखता है वो, क्योंकि वह उसको मैंने लेट कर दिया, उसकी पोस्ट ऑफिस से काम थी वो नहीं हो पाया, इसलिए वो देखने दिखता है बहुत पागल दिख रहा है। देन आई रिमेंबर, तब मुझे याद आता है, जिम को याद आता है, then I remember he hasn't paid me, तब मुझे याद आता है कि उसने मुझे तो पैसा ही नहीं दिया है, क्योंकि वो तो कलेक्टिंग करता है ना, पैसा लेता है ना पेपर वाला, वो तो मुझे पैसा भी नहीं, पैसा ही नहीं दिया है। But I decide to wait until next Saturday, लेकिन अब, लेकिन मुझे डिसाइड करना, डिसाइड करते हैं कि चलो अगला सैटरडे तक वेट कर लेते हैं, अगला सैटरडे को उसके यहाँ से मांग लें। आज तो उसको गुस्सा करवा दिए ना, तो अभी जाएंगे तो देगा ही नहीं, इसलिए चलो अगला सप्ताह तक, अगला सैटरडे तक वेट कर लेते हैं। At least I made him not pollute with his car off for once, कम से कम एक बार तो उसको इसी बहाने पॉल्यूट करने से तो बचा दिए, प्रदूषण करने से तो बचा दिए, जो कार चला के ले जा रहा था फिर लाता, तो चलो कम से कम रोक तो दिए एक बार। I don't talk to the rest of my route about ecology, और मैं पूरे रास्ते में ecology के बारे में बिल्कुल चर्चा नहीं करता हूँ, क्योंकि मुझे पैसा भी नहीं मिला, उसको उसका मूड खराब कर दिया जॉनसन का, तो ऐसे ही प्रॉब्लम हो रही थी। It's a very boring work, Jim कहते हैं तो बिल्कुल उबाऊ काम है, किसी को ecology के बारे में समझाना कितना उबाऊ काम है, लोग समझता ही नहीं। This ecology beat, ये ecology बीट जो है बहुत उबाऊ काम है, किसी को समझाते हैं समझाता ही नहीं है, तो उबाऊ काम है। सब लोग अपने पास किताब रखिए, ज़्यादा फायदा करेगा। एक एक पॉइंट को उंगली के साथ जोड़िए। अब आगे अभी नहीं कटा है, चलिए देखते रहिएगा, जल्दी लाइए कुछ, ठीक है, गिरना नहीं चाहिए। चलिए आगे। But when I get home, लेकिन जै-, जैसे ही मैं घर पहुंचता हूं, I see my mother using the electric mixer. तो मुझे दिखाई पड़ता है कि मेरी माँ इलेक्ट्रिक मिक्सर प्रयोग कर रही है। मिक्सर समझते हैं मसाला पीसने वाला। मैं माँ से बोलता हूँ, you should do that with your old egg beater. तुम्हें तो यह काम जो है उस, उसको जो मिक्सिंग का काम कर रहे हो, मसाला पीसने का काम कर रहे हो, वह एक, एक बीटर से करना चाहिए। एक बीटर में होता है खल वगैरह समझते हैं, जिसमें मसाला वगैरह चुर को हम लोग यूज करते हैं। तुम्हें इलेक्ट्रिक बिल्कुल बचानी चाहिए। माँ को समझाते हैं कौन, लेखक जिसको चुने हैं Jim. I point out the, I, I point out the her, उसकी ओर संकेत करते हुए बोलता हूँ सेव ऑन इलेक्ट्रिसिटी, और बोलता हूँ माँ को कि कम से कम बिजली तो बचाओ। Women use too many electric things. माँ को मैं बोलता हूँ औरतें ऐसी होती है ना कि बहुत ज़्यादा बिजली से यूज होने वाली चीज़ों को उपयोग करती है, जैसे आयरन हो गया, मिक्सर हो गया। औरतें समझदार होती ही नहीं है, वह बिल्कुल ज़्यादा इलेक्ट्रिक थिंग्स को यूज़ करती है। माँ बहुत मिजाज, ठंडे मिजाज से बोलती है बेटा को, जिम को। शी से जो कहती है in a very cold voice, बहुत ही मधुर आवाज से बोलती है, बेटा so who watches TV 27 hours a day around here, आखिर तो कौन देखता है दिन भर में 27 घंटा टीवी, हम देखते हैं। और is that some other kind of electricity, क्या वो अलग प्रकार का इलेक्ट्रिसिटी लेता है? ये करंट वाला जो हम मिक्सर यूज कर रहे हैं वो अलग लेता है, तुम्हारा टीवी अलग करंट लेता है। तुम दिन भर टीवी चला सकते हो, फ्री हो। हम 5 मिनट के लिए मिक्सर यूज कर दिए तो इलेक्ट्रिसिटी जा रही है।
माँ बहुत ही ठंडे कूल होकर समझाती है। सी व्हाट आई मीन, माँ को समझाते हैं जिम कि देखो मम्मी, जो मैं कहना, मेरा मतलब जो है वो सोचो समझो। Nobody is willing to do anything about ecology, कोई भी किसी की इच्छा नहीं करती है ecology के बारे में कुछ करना, एक्सेप्ट मी, मेरे अलावे मैं ही केवल करते रहता हूँ ecology के बारे में, तुम लोग भी तो कुछ करो। And nobody listens to me, और कोई मेरी बात भी नहीं सुनता है। क्यों सुनेगा भाई, क्यों सुनेगा? ये दुनिया अलग है, आप लोग भी सुनिए, क्योंकि ये जॉन लेक्सियू ने आपको ecology को बचाने के लिए ये चैप्टर दिया है। तो तैयार हो जाइए, आज से ही सब कुछ सोच समझ कर यूज कीजिएगा। इलेक्ट्रिक हो, चाहे वह वाटर हो, चाहे वो पेड़ पौधे हो, सबको बचाइए और आपका चैप्टर नहीं बच पाएंगे, खत्म हो गए। अगले चैप्टर का वेट कीजिए, मैं जस्ट आ रहा हूँ बहुत जल्द। Okay, bye bye.